दोस्तों हाजना एक होर वीडियो रिपोर्ट लेगे चैनल रितेश लखी अनप्लाग दी आज दिस रिपोर्ट देविच मैं काल जारी रखांगा काल हिट लिस्त ते तहत मैं काल किती सी लाला जगत नारायन अते रुमेश चंदर चोपडा जोकी हिंद समाचार समूदे मालक संस्थापक अते न्यूज एडिटर सन उननों किस तरिके नल साल 1981 देविच अते 1984 देविच दोमा नों अलगलग वारदाता देविच मारता गया सी रुमेश चंदर चोपडा नों मारनवाली जथेवन दी दशमेश रेजिमेंट सी पहला मी दशमेश रेजिमेंट दा जिकर कबूली सी तो एज जिनी जब्मेश रेजिमेंट ने वलनों लेगे इसी ते इस दशमेश रेजिमेंट दी जडी टीम जिसने की वमेश चंदर चोपडा नों अपना निशाना बनाया उस पिच परमुक सी जनरल लाप सिंग जिसनों कि सुगदेव सिंग सुखा सिपाही ना बबला अते सुरंजीत सिंग सो एतमाम लोकाने ही इस वारदात नों अंजाम देता है क्योंकि बात देविच दालता देविच सारे लोकान देविच गरफतारी तो बात केस शुरू होए ते मुकद में बाजी दोरान 1986 अपरैल 6 नों एक बहुत वड़ी वारदात जलंदर द देविच होंती है अदालत कचेरियां दे विच दिन धाड़े इस सारे जड़े एक्यूसन एनानू छुडवा के लजांड विच केसी एफ पंजवड द्यमनबीर सिंग चहेडू जोकी मुकी होंता है वो काम्याब होंता है जनरलाब सिंग थोड़ा पिशोकर समझना जरूर सिंग चुकि उस्तरना बाद देविच पया सुदेव सिंग सुखा सिपाही बलो संजनेल सिंग पिंडरावाला होना दे नाल शामल होंता फैसला लया गया उनिस सो तरासी ते दरवान जिनियां टार्गेटिट किलिंग्स होई यां बहुत से केसां देविच हिंदुवां द करन दा जिम्मा जड़ा सी ओ जैनरल लाव सिंग दा होया करदा सी बहुत ही काट समय कुछ ही महीनिया दे वकवे दे विच ही जैनरल लाव सिंग ने संजनेल सिंग पिंडरावाला होना दा बहुत वड़ा विश्वास हासल कर लया सी मैं पहला जिकर किता सी सुरिंदर सोडी सुरिंदर सोड़ी ते जैनरल लाव सिंग दा जड़ा रिष्टा सी और बहुत नेडला सी एक नौ मास दा रिष्टा दो में प्रामा मांग एना दा आपस दे पीछ रिष्टा सी हर्मेंदर सिंग संदू All India Six Student Federation दा जड़ा मुकी सी और बहुत सी जैनरल लाव सिंग बलू स्टार साका निला तारा तो बाद जैनरल लाव सिंग होना इस पूरे ऑपरेशन दे भी छी गिरफतार कर ला जाना दा होर भी बहुत से टकसाल आते All India Six Student Federation दे जड़े खाड़कू रहे हुंदे ने उना नू इस ऑपरेशन दे भी गिरफतार करके बाद दे भी बीच मुल्क दिया अलाग अलाग जेलना वीच पेज जा गया एदस है जानदा भी कई साल जड़ा जनरल लाव सिंग सी सुखडेव सिंग सुखः शपाही और जोधपूर दी जेल दी जेलना दे बिच रहा जिस दोरान उस दे कारदयानों वी ओशनू मिलन दा मौका मिलिया लेकिन में जड़ा केस जनरल लाव सिंग दे खिलाफ अलाग बहुत से केस लेकिन रमेश चंदर चोपड़ा दे कतल दा केस साब तो एहम केस सी जिस पिच की ट्राइल नू बहुत चेती अगे वदाना सरकार दी जिम्मेबारी सी प्रेशर बहुत जादा सी थे हिंद समाचार समू पजाब केस दी जगबानी इस केस नू बहुत नेरता देनाल फालौ अप कर रहा सी तो सरकारा उंते दबा बहुत जादा सर्टनली सी तो इस केस नू एक स्पीड़ी जनरल लाव सिंग सुखा सपाही नू जनंदर दी अदालता दे बिच पेश किता जानदा सी चोपड़ा दा हत्याकान कोई छोटा केस नहीं सी सो इस वास्ते लागे रहा सी भी सुखदेव सिंग सुखा सपाही नू या था बहुत छेती इस केस दा ट्राइल मुकमल करके फा बाद बिच बन चुकी यानिके ऑपरेशन ब्लू स्टार्थोबाद बनी पंथक कमेटी दी एक एहम जथे बंदी दे रूपिच केसी एफ होंद बिच आ चुकी सी उस वक्ते मनबीर सिंग चेहेडू उस दा मुकी सी सो मनबीर सिंग चेहेडू ते उस दे तकरीबन अद्द इन नो जडे मेन एक्यूस सी जिसविच की जनरलाव सिंग, गुरेंदर सिंग, पोला अते सुरंजीत सिंग इननों अदालत बिच पेश किता गया अदालत बिच पेशी दोरान इदस्या जान दा भी जनरलाव सिंग बहुत चोटा उस पक बेटा रजेश्वर उननों मिलन आ बाते हैं देनाल एक बहुत लंबी चोड़ी प्लाइनिंग का रखी सी जिस तहत की अदालत दे विच दिन दहाड़े एह हमला किता जाना सी गोलियां चालना सी खून खराबा होना सी ते इस पूरे खून खराबे दा मकसद एक टे एक सी जनरलाब सिंग और सुखा सिपाही नो पुलिस दी हिरासत पिचो छुड़वा के पजाना सो एक प्लैनिंग बहुत जबरदस सी जिस तहत की अदालत दे विच एड़ी हाई प्रोफाइल पेशी दे दोरान ही एह हमला करता गया एक दस से जानदा भी हमने तो पहला ही अपने छोटे बेटे देनाल जनरल लाप सिं सन उनानों तिन्नों जिड़े एक्यूज ने एक एहावी ओ बाथरूम जाना चांदेने पुलिस वाले उनानों नाल जिमें ही लेके बाथरूम ले निकल देने कोटरूम तो उस वक्त ताबर तोड़ जिड़ियां गोलियां सी और हत्यार बंद खाड़कूआं बल्लों लग जानता है एक बहुत ही खून खराबे परया उप्रेशन रहा जिस विच की जान्दे जान्दे भी दो पुलिस वाले नों गोली मारती गई कुल छे पुलिस वाले दसे जान्दे ने इस पूरी दी पूरी फाइरिंग जो की दिन धाड़े जलंदर दी कचेयने विच होई उस दे विच मारे गए इस तो बाद इतिनों एक्यूज नों लेके खालिस्तान कमांडो फोर्स दे जिनने भी खाड़कू सन और बहुत सोके तरीक के नाल उत्थों बाच निकल देने एक बहुत ही वड़ा डेरिंग ऑप्रेशन सी जिस दे तहत की प्रॉपर प्लैनिंग करके ही पूरी दी पूरी फील्डिंग सेट किती गई सी इस तो बाद इस लोग का नों एथों एसकेप करन दे बीच भी कोई दिक्कत नहीं होई उना नों इस हमले दे बीच सिद्धे तरिक के ना टार्गेट बनाके मारता गया सी हमला ए जड़ा है ए जनल लाव सिंग दे बहुत छोटे बेटे ते उस दे सौरे ते उस दे प्रादी अक्खाने सामने होया जिस तो बाद उना नों भी कई लाशां तो टप के कोट रूम तो बाहर निकलना प्यासी तो एक बहुत बड़ा हमला सी इस हमले तो कुछ ही देर बाद जड़ा मनबीर सिंग चहेडू होंदा है उस नों गिरफतार कर ला जानदा है गिरफतार करन ते उस ते गायब होंदे पिछे भी एक बहुत बड़ी कहानी है एक बहुत बड़ा राज है कई लोगे मांदे ने भी मनबीर सिंग चहेडू नों गिरफतार करके इलिमिनेट करता गया उसनों एक चूटे मकावले बिच मारता गया कई लोग एवी मांदे हैगे ने भी मनबीर सिंग चहेडू जो कि उस वक्क केसी एफ ता मुखिया सी उसनों कई साल पुलस ने खुफिया जानकारी या अपने मनुरत देनाल खाड़कूआ ते अतवादियां दे खिलाफ लड़ाई लई वरत्या जो करे अलग किसी अलग रिपोर्ट दे बिच इसनों एक्जामेन करन दी कोशिश करागे लेकिन जैनरल लाप सिंग इस बहुत ही बड़े टे डेरिंग हमले दे बिच बाच निकल दा है ते उस तो बाद उसने कई गतिविदियां आनवाले कई महीने विच अन्जाम देनी असन 6 अपराइल 1986 दी इस कटना तो महज अपा लगा के चलिए 5 बहिने बाद 3 अक्तूबर 1986 ओ कटना जिसदा मैं जिकर कार चुका हां 3 अक्तूबर 1986 नू जे फ रिबेरो पंजाब दे नवे बने डीजीपी दे उते पंजाब आम पुलिस दे कैंपस दे बिच वाड के डाका मारा जानदा है उस विच जड़ा में मास्टर माइंड हुंदा है उस पूरे हमले नो पलान करनावाला केरेक्टर हुंदा है, ओ भी जैनल लाव सिंह और सुखा सिपाही हुंदा है उस दे नाल हरजिंदर सिंग जिन्दा, सतनाम बावा, भाईदल जीज सिंग बिट्टू उते होर तमाम जड़े लोग सन बेशक उस बहुत वर डीब बैंक डगैती जड़ी होई सी उस दे होर पातर सन लेकिन जनरल लाव सिंग, मनबीर सिंग चहेड़ तो बाद ना सिर्फ खालिस्तान कमांडो फोर्स था, मुखिया बन चुका होंदा है, बलकि उस दियां वारदातना देविच कोई भी कमी नहीं आरी होंदी, एक तो बाद एक को अटैक लगांदा चला गया, जनरल लाव जिस देगी सौरा परिवार जड़ा है, उटांडे विच वस्या होया सी, उस दी पतनी दमिंदर कौर, ते उस दे जड़े सौरा सन बाद देविच उनना दे अलाग अलाग जड़े अकाउंट सामने आया है, उननने पूरी तफसील दसी है, उस दौर दी गल्ला बातना दसी जड़ों की लुद्याना दे विच एक सेफ हाउस दे विच पूरी दी पूरी लुद्याना बैंक डगैती दी प्लैनिंग होरी सी, बेशक परिवार वाले नो इस दी जानकारी नहीं दिती गई, लेकिन एव समय सन जड़ों की जैनल लाव सिंग 1986 दी अपरेल 6 नो पुलस द अबले दे विच टेर करता गया, पंजाब दे एतिहास दे विच अदालत दे विच होए, सब तो वड़े खुनी कांट दे रूपीच इस वारदात नो दर्ज किता गया, 6 पुलस वाले कुछ अकाउंट 8 पुलस वाले भी लिखते ने, लेकिन जिननेक मैं रेकॉर्ड गुरिंदर सिंग पुला ते जननल लाव सिंग दे वी जड़े रिष्टे दसे जानदे ने, आखिरी कुछ दिना दे विच काफी कुड़तन परे बांचुक के सन ते जननल लाव सिंग नो भी इस चीदा काफी खच्छा रहा, या उननो इस चीदा शक भी सी, जिस तहत की द गुरिंदर सिंगisma पुला नो भी एक दिन बुला के जड़ा सी अमरसर दे विच एक मीटिंग ली बुलाया गया। गुरिंदर सिंग्पोला उते इस शक दे चालदेया ही, या फिर उस दे विरोधियनाल मिलन दे शक दे चालदा आ ही, जनल लाब सिंग वल्लो दस्या जान्ता है, गुरिंदर सिंग्पोला नो भी नूटरलाइज खतम करवाता गया, उस नो पहला था दरबाहर साब दे विच सद्या गया सी 1986, 1987 दे इस इना सालना दे दोरान ही ते उस दोरान उथे उस नूँ मारता गया सी इस केश दा ट्रायल अगे नहीं तुर पाया क्योंकि इस छे प्रैल दी वारदा तो बाद जिनने एक यूज सन उफरार हो चुके सन इस वरस्ते इस केश दा ट्रायल अगे तुरंदा कोई लंबा चोड़ा मतलब नहीं सी बनदा बेशक इस केश दे विच बाद दे विच आप चारिक तामा पूरियां कितियां गई हैं लेकिन चूंकि इस केश दे विच ना ता सुखा सेपाही हाथ विच सी ते ना ही गुरिंदर गोला ते ना ही स्वरंजी सिंग तो एक केस सीरे ते नहीं पहुंच पाया सुखा सपाही नूवी दस्या जानता है वी एक तोखे दा शिकार होना पया ते एक ट्राप दे विच ओपुलस दे फस्या जिस्तो बाद कि उसनू जहर देके ऐलिमिनेट किता गया ते बाद दे विच उसना मुकावला जाड़ा सी उसनू टांडे दे ही आसपास दखाया गया जिस दे विच की दस्यात है एक यावी पुलस ने एक ट्राप ले किता सी जिस्ते तहट की उसनू नाके ते रोक के बंगा रहा गया ते उसनू गोलियां मारती हैं गया लेकिन असल कहानी कुछ होर सी उक दे लंबी चोड़ी कहा है अंडर ट्राइल्स नो छुड़वाए जाम दी सब तो खुनी संगर्ष दे रूप विच दर्ज है बहुत कट लोका ने इस केस बारे चर्चावा कितिया ने सो मैंनों लगा भी इस केस नो अबाँ हिट लिस दी ही इस सीरीज दे तहत चर्चा विच ले आ सकते हैं उमीद रिपोर्ट लाके छेती हाज़र होंगा बहुत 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 तान बात